हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो सीरीज में हम Employability Skills के 2nd Year के MCQs पढ़ रहे हैं तथा इस सीरीज में यह हमारा सेट नंबर 7 है, जो कि इस सीरीज का अंतिम वीडियो है। मुझे उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। आज के इस मॉड्यूल में 15 क्वेश्चंस है जो कि आपके CBT एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं, तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। मेरे चैनल old_skool में आपका स्वागत है। तो आइए अब बिना देरी किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, An entrepreneurial mindset means to dash. यानी एक उद्यमशील मानसिकता का मतलब है। Option A identify opportunities and use them for your benefit यानी अवसरों की पहचान करें और उनका उपयोग अपने लाभ के लिए करें। Option B try different ways to solve problems यानी समस्याओं को हल करने के लिए विभिन्न तरीकों की कोशिश करें। Option C achieve your goal without giving up यानी बिना हार माने अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। Option D all of these यानी ये सभी। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D all of these यानी ये सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है, What does it mean to think like a business person? यानी व्यवसायी की तरह सोचने का क्या मतलब है? Option A only thinking about money यानी केवल पैसे के बारे में सोचना। Option B being scared to try new things यानी नई चीजों को आजमाने से डरना। Option C seeing problems as things to fix यानी समस्याओं को ठीक करने वाली चीजों के रूप में देखना। Option D not liking change यानी बदलाव को पसंद नहीं करना। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C seeing problems as things to fix यानी समस्याओं को ठीक करने वाली चीजों के रूप में देखना। हमारा अगला क्वेश्चन है, If you face a problem in your community, which of the following entrepreneurial mindset traits would be most helpful? यानी यदि आप अपने समुदाय में किसी समस्या का सामना करते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा उद्यमशील मानसिकता गुण सबसे सहायक होगा? Option A waiting until everything is perfect to do something यानी कुछ करने के लिए सब कुछ सही होने का इंतजार करना। Option B taking action to solve the problem यानी समस्या को हल करने के लिए कार्रवाई करना। Option C ignoring the problem and hoping it goes away यानी समस्या को नजरअंदाज करना और उम्मीद करना कि यह दूर हो जाए। Option D blaming others for the problem यानी समस्या के लिए दूसरों को दोष देना। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B taking action to solve the problem यानी समस्या को हल करने के लिए कार्रवाई करना। हमारा अगला क्वेश्चन है, Emily makes soaps and sells from her home. She wants to grow her business. What should she do? यानी इमली साबुन बनाती है और उसे अपने घर से बेचती है। वह अपना व्यवसाय बढ़ाना चाहती है।
उसे क्या करना चाहिए? Option A, talk to shopkeepers and build connections with them. यानी दुकानदारों से बात करें और उनके साथ संबंध बनाएं। Option B, keep doing the same thing without any changes यानी बिना किसी बदलाव के वही काम करते रहें। Option C, wait for an opportunity to grow the business यानी व्यवसाय को बढ़ाने के अवसर की प्रतीक्षा करें। Option D, only sell to her neighbours यानी केवल अपने पड़ोसियों को बेचें। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A, talk to shopkeepers and build connections with them. यानी दुकानदारों से बात करें और उनके साथ संबंध बनाएं। हमारा अगला क्वेश्चन है, If your coworkers don't agree with your project idea, what's a good way to handle it with an entrepreneurial mindset? यानी यदि आपके सहकर्मी आपके परियोजना विचार से सहमत नहीं हैं, तो उद्यमशील मानसिकता के साथ इसे संभालने का एक अच्छा तरीका क्या है? Option A, give up on your idea यानी अपने विचार को छोड़ दें। Option B, stop talking about it यानी इसके बारे में बात करना बंद करें। Option C, ask for feedback and make your idea better with their help यानी फीडबैक मांगें और उनकी मदद से अपने विचार को बेहतर बनाएं। Option D, stick to your idea without listening to others यानी दूसरों की बात सुने बिना अपने विचार पर टिके रहें। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C, ask for feedback and make your idea better with their help यानी फीडबैक मांगें और उनकी मदद से अपने विचार को बेहतर बनाएं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Why is it important to have a business plan before starting a business? यानी व्यवसाय शुरू करने से पहले व्यापार योजना होना क्यों महत्वपूर्ण है? Option A, to attract investors and get a loan यानी निवेशकों को आकर्षित करने और ऋण प्राप्त करने के लिए। Option B, to outline goals and set clear direction for growth यानी लक्ष्यों को रेखांकित करने और विकास के लिए स्पष्ट दिशा निर्धारित करने के लिए। Option C, to identify potential challenges and risks यानी संभावित चुनौतियों और जोखिमों की पहचान करने के लिए। Option D, all of these यानी ये सभी। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D, all of these यानी ये सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है, Imagine you are setting up a mobile repair shop. Which of the following is the most important for its success? यानी कल्पना करें कि आप एक मोबाइल मरम्मत की दुकान स्थापित कर रहे हैं। इसकी सफलता के लिए निम्नलिखित में से कौन सबसे महत्वपूर्ण है? Option A, setting up the shop in a busy area यानी दुकान को व्यस्त क्षेत्र में स्थापित करना। Option B, offering repair services at a higher price यानी उच्च कीमत पर मरम्मत सेवाएं प्रदान करना। Option C, putting up flyers in the neighbourhood यानी पड़ोस में फ्लायर्स लगाना। Option D, picking the right shop name यानी सही दुकान का नाम चुनना। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A, setting up the shop in a busy area यानी दुकान को व्यस्त क्षेत्र में स्थापित करना।
हमारा अगला क्वेश्चन है, Mehul is making a plan for his business. Which of the following is not included in a business plan? यानी मेहुल अपने व्यवसाय के लिए योजना बना रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार योजना में शामिल नहीं है? ऑप्शन ए बिजनेस आइडिया यानी व्यापार विचार। ऑप्शन बी स्टार्टअप कॉस्ट यानी प्रारंभिक लागत। Option C future growth strategies यानी भविष्य की विकास रणनीतियां। Option D personal interests and hobbies यानी व्यक्तिगत रुचियां और शौक। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D personal interests and hobbies यानी व्यक्तिगत रुचियां और शौक। हमारा अगला क्वेश्चन है, Anita is going to the bank today to ask for a loan. She has prepared a business plan. Which of the following will make her business plan strong? यानी अनीता आज ऋण के लिए बैंक जा रही है। उसने एक व्यापार योजना तैयार की है। निम्नलिखित में से क्या उसकी व्यापार योजना को मजबूत बनाएगा? Option A have only the idea and name of her business यानी केवल अपने व्यवसाय का विचार और नाम होना। Option B total cost of starting her business without any details यानी किसी भी विवरण के बिना उसके व्यवसाय को शुरू करने की कुल लागत। Option C challenges her business might face along with solutions for them यानी उसके व्यवसाय को मिलने वाली चुनौतियां और उनके समाधान। Option D none of these यानी इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C challenges her business might face along with solutions for them यानी उसके व्यवसाय को मिलने वाली चुनौतियां और उनके समाधान। हमारा अगला क्वेश्चन है, Imagine you are starting a bakery business. What would you focus on first in your business plan? यानी कल्पना करें कि आप एक बेकरी व्यवसाय शुरू कर रहे हैं। अपनी व्यापार योजना में आप सबसे पहले किस पर ध्यान केंद्रित करेंगे? Option A selecting a catchy name for the bakery यानी बेकरी के लिए एक आकर्षक नाम चुनना। Option B calculating how much money you need to start the business यानी यह गणना करना कि व्यवसाय शुरू करने के लिए आपको कितने पैसे की आवश्यकता है। Option C planning how to advertise the bakery on social media यानी सोशल मीडिया पर बेकरी का विज्ञापन कैसे करें इसकी योजना बनाना। Option D figuring out how the business will grow यानी यह समझना कि व्यवसाय कैसे बढ़ेगा। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B calculating how much money you need to start the business यानी यह गणना करना कि व्यवसाय शुरू करने के लिए आपको कितने पैसे की आवश्यकता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, When presenting your business plan, what should you do to engage and connect with the audience? यानी जब आप अपनी व्यापार योजना प्रस्तुत कर रहे हों तो दर्शकों के साथ जुड़ने और जुड़ाव बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए? Option A practice until you can confidently present your plan यानी तब तक अभ्यास करें जब तक आप अपनी योजना को आत्मविश्वास से प्रस्तुत न कर सकें। Option B repeat yourself multiple times यानी खुद को कई बार दोहराएं।
Option C share a story or an experience that shaped your idea यानी एक कहानी या अनुभव साझा करें जिसने आपके विचार को आकार दिया। Option D avoid eye contact with the audience यानी दर्शकों के साथ नेत्र संपर्क से बचें। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C share a story or an experience that shaped your idea यानी एक कहानी या अनुभव साझा करें जिसने आपके विचार को आकार दिया। हमारा अगला क्वेश्चन है When presenting your business plan to a potential investor, you should be clear about dash. यानी जब आप अपनी व्यापार योजना एक संभावित निवेशक को प्रस्तुत कर रहे हों तो आपको डैश के बारे में स्पष्ट होना चाहिए। Option A initial investment required and breakdown of the costs यानी आवश्यक प्रारंभिक निवेश और लागत का विभाजन। Option B expected customer count यानी अपेक्षित ग्राहक संख्या। ऑप्शन सी पोटेंशियल अर्निंग्स यानी संभावित कमाई। Option D all of these यानी ये सभी। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D all of these यानी ये सभी। हमारा अगला क्वेश्चन है When presenting your business plan, what can you do to help the audience understand and believe in your product service? यानी अपनी व्यापार योजना प्रस्तुत करते समय दर्शकों को आपके उत्पाद यानी सेवा को समझने और उस पर विश्वास करने में मदद करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? Option A repeat yourself multiple times यानी खुद को कई बार दोहराएं। Option B give a demo of the product or service यानी उत्पाद और सेवा का डेमो दें। Option C share overall business cost यानी कुल व्यापार लागत साझा करें। Option D tell a joke यानी एक मजाक सुनाएं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B give a demo of the product or service यानी उत्पाद और सेवा का डेमो दें। हमारा अगला क्वेश्चन है Imagine you're presenting your business plan to potential investors. Why is it important to actively listen to their questions and provide thoughtful answers? यानी कल्पना करें कि आप अपनी व्यापार योजना संभावित निवेशकों को प्रस्तुत कर रहे हैं। उनके प्रश्नों को सक्रिय रूप से सुनना और विचारशील उत्तर देना क्यों महत्वपूर्ण है? Option A to show off your expertise यानी अपनी विशेषज्ञता दिखाने के लिए। Option B to avoid eye contact यानी नेत्र संपर्क से बचने के लिए। Option C to understand the concerns of the investors and build their confidence in your plan यानी निवेशकों की चिंताओं को समझने और आपकी योजना में उनका विश्वास बनाने के लिए। Option D none of these यानी इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C to understand the concerns of the investors and build their confidence in your plan यानी निवेशकों की चिंताओं को समझने और आपकी योजना में उनका विश्वास बनाने के लिए। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है Maya needs funding for her small business. What can she do to find a suitable investor? यानी माया को अपने छोटे व्यवसाय के लिए धन की आवश्यकता है। उपयुक्त निवेशक खोजने के लिए वह क्या कर सकती है?
Option A send her business plan to every investor she finds online. यानी अपनी व्यापार योजना को हर उस निवेशक को भेजें जिसे वह ऑनलाइन पाती है। Option B attend networking events to meet suitable investors. यानी उपयुक्त निवेशकों से मिलने के लिए नेटवर्किंग इवेंट्स में भाग लें। Option C send her business plan to her friends and ask them to send it to investors they may know. यानी अपनी व्यापार योजना को अपने दोस्तों को भेजें और उनसे कहें कि वे इसे उन निवेशकों को भेजें जिन्हें वे जानते हो सकते हैं। Option D wait for the suitable investor to find her यानी उपयुक्त निवेशक के उसे खोजने का इंतजार करें। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B attend networking events to meet suitable investors. यानी उपयुक्त निवेशकों से मिलने के लिए नेटवर्किंग इवेंट्स में भाग लें। मुझे उम्मीद है कि आपको यह क्वेश्चन समझ आए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। कृपया Channel को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you all for your love and support.